नमस्कार दोस्तो प्रकार के रोगों से शुड़कारा भी पाया जा सकता है और कई रोग लगने की संभावना भी कम हो जाती है प्याज के प्रयोग के बिना खाने का सवाद अधूरा रहता है इसके अलावा प्याज को कच्चा भी खाया जा सकता है कच्चे प्याज का सेवन भोजन के साथ आपको हैरान करतेंगे प्याज के औशधिय गुन कब्ज को करे दूर अगर आप कब्ज की समस्या से परेशान है तो प्याज के सेवन से राहत पा सकते हैं प्याज में पाए जाने वाले रेशे पेट के लिए बेहद लाब दाइक हैं नेमित रूप से सलाद के तौर पर प्याज खाने से कब्ज दूर होती है तो कब्ज से राहत पाने के लिए आज से ही रोजाना कच्चा प्याज खाना शुरू कर दें इससे फाइधा होगा दिल के रोगों से करे बचाव कच्चे प्याज के सेवन से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है इसमें पाए जाने वाले मिथाइल सलफाइड और अमीनो एसिड कॉलिस्टॉल के स्तरको नियंतृत करते हैं कच्चे प्याज के नेमित सेवन से दिल के रोगों से बचाव होता है बालों के लिए है फाइदे मंद बालों के स्वास्थे के लिए प्याज का सेवन बेहद फाइदे मंद है इसके प्रयोग से बालों का तूटना वा गिरना बंद होता है और सफेद बाल काले होते है इसके लिए बालो में प्याज के रस की मालिश करने से फायदा होता है प्याज को पीसकर लेप बना कर लगाने से कम उमर में सफेद हुए बाल दोबारा काले हो जाते हैं इसके अलावा प्याज के रस में दही और निम्बू का रस मिलाकर बालो में लगाने से रूसी की समस्या से छुटकारा मिलता है पत्री की समस्या से दिलाए निजात पत्री होने पर प्याज का सेवन करने से फायदा होता है इसके लिए प्याज के रस का सुभा खाली पेट सेवन करने से अधी कलाब मिलता है इससे पत्थरी टुकडों में बढ़कर पेशाब के रास्ते बाहर निकल जाती है इसके अलावा प्याज के रस में चीनी मिलाकर पीने से भी पत्थरी की समस्या में आराम मिलता है सर्दी खांसी कफवा गले की खराश में भी कच्चे प्याज का सेवन करने से फाइदा होता है इन समस्याओं से राहत पाने के लिए कच्चे प्याज का रस पीना फाइदिमन रहता है प्याज के रस में गुड़ या शहद मिलाकर पीने से इन समस्याओं से जल्द राहत मिलती है पुर्षों के लिए है लाबकारी पुर्षों की यौन समस्याओं को दूर करने में प्याज का सेवन लाब दाइक रहता है सफेद प्याज के रस के साथ शहद का सेवन करने से वीरे में वरिधी होती है साथ इस सफेद प्याज का रस अधर का रस शहद और घी का मिश्रन बना कर 21 दिनों तक लगातार सेवन करने से नपुन सकता दूर होती है वीरे वरिधी के लिए प्याज को पीस कर इसमें गुड मिला कर खाने से फाइदा होता है गर्मी में लू लगने से करे बचाव गर्मियों के मौसम में अक्सर लू लग जाती है जिससे शरीर बिमार पढ़ जाता है गर्मियों में लू से बचने के लिए रोजाना एक प्याज का सेवन करना फाइदे मन्द रहता है शूगर के रोगियों के लिए कच्चे प्याज का सेवन लावदाएक रहता है इसके नेमत सेवन से इंसुलन का स्तर बढ़ता है शुगर के रोग से पीडित लोगों को कच्चे प्याज को भोजन के साथ सलात के रूप में खाना चाहिए कैंसर से करे बचाओ प्याज में पाय जाने वाले तत्व कैंसर के सेल्स को बढ़ने से रोकने में मदद करते हैं इसमें पाया जाने वाला सलफर, ब्रेस्ट, फेफडे, पेट, कलोन और प्रोस्टेट कैंसर से बचाओ करता है गठिया के दर्द में दे आराम गठिया के दर्द में भी प्याज का प्रयोग करने से आराम मिलता है इसके लिए प्याज के रसमे उतने ही मात्रा में सरसों का तेल मिलाकर मालिश करने से गठिया के दर्द से राहत मिलती है इन दोनों को मिलाकर तकरीबन दो महिने तक लगातार मालिश करने से जोडों के दर्द में अधिक आराम मिलता है खून की कमी को करे दूर प्याज में पाए जाने वाले गुण खून की कमी यानी एनेमिया को दूर करते हैं इसके लिए रोजाना प्याज खाने से खून की मात्रा में बढ़ोतरी होती है इसके लावा हरा प्याज खाने के भी कई फाइदे हैं हरा प्याज खाने से शरीर की रोग प्रतिरोथक शमता बढ़ती है, इसमें एंटी बैक्टिरियल गुन भी पाए जाते हैं, हरे प्याज के सेवन से आँखों की रोशनी बढ़ती है, इसके नेमस सेवन से चेहरे की जुर्रियां दूर होती है, और गठिया और अस्थमा रोग में भी लाब होता है, सो दोस्तो यह थी प्याज से जुड़ी जानकारी, हर दिन नए और बेहतरिन वीडियो देखने के लिए चैनल D5 हिंदी को जुरू सब्सक्राइब करें, और इसे तरह के बेहतरिन आर्टिकल्स पढ़ने के लिए, डिस्क्रिप्शन में दिएगे लिं झाल